अगर आपको एक नंबर दिया जाए, जैसे मान लीजिए आज का date twenty two ten two thousand and twenty one और आपको पूछा जाए कि ये नंबर टू से कम्प्लीटली डिविजिबल होगा या नहीं, आपको बिना पेन और पेपर यूज़ किए बताना होगा, तो क्या आप बता पाएंगे? कम्प्लीटली डिविजिबल जैसे फोर, फोर को अगर टू से डिवाइड किया जाए तो टू टू ज़ा फोर, यानी कि रिमाइंडर में ज़ीरो आएगा, तो ये कम्प्लीटली डिविजिबल है। लेकिन अगर एक न, आप नंबर ले जैसे फाइव और उसको आप टू से डिवाइड करें तो टू टू ज़ा फोर, फिर रिमाइंडर में वन आता है, तो ये कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं है। तो कम्प्लीटली डिविजिबल का मतलब जिसको डिवाइड करने पर आपको ज़ीरो मिले। तो क्या इतने बड़े नंबर को आप इंस्टेंटली देख के बता पाओगे कि ये नंबर टू से डिविजिबल होगा या नहीं? तो इसीलिए चलिए मैं आपको बताता हूँ एक सिंपल सी ट्रिक। तो ट्रिक ये है
कि नंबर चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो, आपको हमेशा ये लास्ट डिजिट चेक करना होता है। यहाँ पे जैसे कि इस नंबर पे लास्ट डिजिट है वन और उस वन की जगह पे अगर कोई इवन नंबर होता है तो नंबर जैसे zero two four six and eight, तो ये पूरा का पूरा नंबर ही टू से डिविजिबल होगा। जैसे इस नंबर पे आपका ये लास्ट डिजिट है वन और वन एक इवन नंबर नहीं है, तो मतलब ये पूरा नंबर टू से कभी कम्प्लीटली डिविजिबल होगा ही नहीं। तो फ्रेंड्स, और divisibility rule जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.